नमस्कार दोस्तों आप लोगों ने एक बहुत ही महत्तोपूर क्यूशन यहाँ पर पुटप किया है कमेंट के मात्यम से कि अगर हम लोग यहाँ पर किसी CSP को ले लेते हैं मतलग किसी BCS बैंग का CSP ले लेते हैं तो वहाँ से भी तो हम लोग सभी बैंगों का पैसा विड्र बना हुआ है तो हम आज के इस विडियो में आप लोगों का डाउट बिल्कुल क्लियर करने वाले हैं आपको यहाँ पर इसका जो सही इंवरमेशन है वहाँ मिल जाने वाली है ठीक है तो यह विडियो मिस मत कीजिएगा, इसकिप तो बिल्कुल भी मत कीजिएगा अगर आपने देखा होगा कि जो भी CSP संचालक होते हैं वहाँ अधरबायंग का बाइलेंस विड्रा नहीं करते हैं जब कि जो प्राइवेट एपिस संचालक मतलब की जिसे माल लेते हैं प्राइवेट कंपनी वाले हैं इनके जो संचालक होते हैं ये लोग प्रती हजार के इसाब से 10 उनपए का चार्ज भी लेते हैं ठीक है अजब वहाँ पे CSP वाले जो होते हैं वो भी किसी अधरबायंग का बाइलेंस विड्रा करते हैं तो वो लोग भी दोस्तों यहाँ पे हजार के पीछे 10 उनपए इस्ट नहीं लेते हैं ठीक है उनका ट्रांजिक्शन देखा जाए तो डेली लगबग लगबग मनी ट्रासफर से लेकर के एपीएस तक यानि कि विड्रा तक उनका लगबग लगबग 4-5 लाग का डेली आसानी से अमनलब ट्रांजिक्शन हो जाता है ठीक है तो आगर वहाँ पे लोग चाहें अधर बैंकों का यहाँ पे बैलेंस विड्रा करके वो लोग अच्छा खासा इंकम कर सकते हैं लेकिन वो लोग नहीं करते हैं तो कोई भी सेस रीजन होगा तभी वो लोग नहीं करते हैं तो वो क्या रीजन है वो भी मैं आपको यहाँ पे इसपश्ट कर देत हूну तो देखिए दोस्तों यहां पे ब्यवस्थाईं तो सभी होती है CBC मेलिब किसी SPS अंचालकों के पास कि वो किसी भी बैक का बैलेंस वीड़रा कर सकते हैं बड़ दोस्तों यहां पे एक बात यह होती है कि अगर अन किसी बैंक का वीड़रा करते समय वैलेंस balance funds जाता है तो उसके लिए उनकी जो साखा होती है वह बिल्कुल भी जिम्मेदार नहीं होती है ठीक है अगर वो अपने बाइंक में इसके complain भी करते हैं कि मारा पैसा इस बाइंक में funds गया है विड्रा करते समय तो bank manager उनको डाटेगा बहुत जादा ठीक है अब साथ ही साथ कुछ भी उनका वहाँ पे help नहीं हो पाएगा उनका balance funds जाएगा लेकिन अगर वो जिस बाइंक का साखा चलाते हैं उस बाइंक का balance funds भी जाता है ठीक है मान लेते हैं उसने किसी customer का balance विड्रा किया को आपके वालेट में refund करवा देगा यहां आपको सुविदा मिलेगी बट अगर किसी अन्य bank का आप यहां पे विड्रा करते हैं तो यहां पे bank आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं लेगा ठीक है यदि ज़्यादस ज़्यादा आप लोग करेंगे तो ऐसे में आपकी CSP ID भी जो है वह टर्मिनेट कर दी जाएगी आपको काफी ज़्यादा नुक्सान यहां पे जेलना पड़ेगा दूसरी बात दोस्तों यहां पे यह आती है कि अगर जैसे किमान लेते हैं आप पंजाब नेशनल बैंक के CSP है ठीके आपके पास कोई कस्टमर आया बैंक का बड़ोदा का वो चाहता है कि आप हमारा विड्डरा कर दीजिए तो सबसे पहले यहां पे आपको इनफार्म किया जाता है आपके मतलब फ्रेंचाइजी के तरफ से कि आप पहले यह देखिए कि आपके आसपास में 3 किलोमीटर के रेंज में कोई बैंक का बड़ोदा का CSP संचालक मवजूद है कि नहीं है अगर मवजूद है तो ऐसे कस्टमर का विड्डरा आप बिल्कुल भी मत कीजिए उसको उसके साखा में भेद दीजिए ठीके यह इन लोगों का एक CSP है संचालक है जो कि किसी अन्य बैंक का पैसा भी विड्रा करता है तब दोस्तों निश्चित ही वह कोई प्राइवेट आइडी लिया हुआ होगा जैसे पेनियर भाई अप्लिकेशन या स्पाइस मने रोइनेट इजी पे डीजी पे कोई साभी हो ठीके वो प्राइवेट यहां पे अप्लिकेशन लिया होगा उसी से यहां पे वो विड्रा करता है ठीके अधर बैंकों का विड्रा हुआ बिल्कुल अपने CSP आइडी से नहीं करता है क्योंकि उसके ब्राइच को पता चल जाएगा कि वो जादा से जादा अधर बैंकों का यहां पे विड्रा करता है तो ऐसे में उसकी जो CSP आइडी है वहाँ टर्मिनेट कर दी जाएगी ठीके उसको जुर्माना भी सायद यहां पे भरना पड़ सकता है तो यह बहुत ही काम की इन्फार्मेशन है अधर आप लोग चाहते हैं कि CSP लें तो CSP लेने के साथ साथ में आपने दिमाग से यह बात निकाल दीजिए कि हम उसी आईडी से सभी बैंकों का वाइलेंस आसानी से विड्रा कर पाएंगे ठीके तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है ऐसा आप लोग बिल्कुल भी मत सोचिएगा बस यही बात है कि अगर आप लोग CSP लेते हैं अधर बैंक का वाइलेंस भी बिड्रा करना चाहते हैं तो आपको कोई ना कोई प्राइबेट आईडी परचिच करने ही पड़ेगी ठीके अधर साथ ही साथ जानते हैं कि आपको यहां पर CSP वाले होते हैं वो दोस्तों सब ही जो बिवस्थाएं होती है जैसे कि माल लेते हैं रेजिस्टर मैंटेंस हो गया या आपका जो मतलब प्रिंट रिसीप्ट हो गया वो देना हो गया ठीके इन सब चीजों को दोस्तों वो लोग बिल्कुल मैंटें करते हैं कस्टमर का साइन करवाते हैं कस्टमर के अकाउंट नंबर भी लिखते हैं ठीके उनका जो ट्रांजिक्शन आइडी होता है वो भी वो लोग लिखते हैं साथ साथ आप लोग जानते हैं कि उनके पास दोस्तों यहाँ पे CCTV की विवस्ता भी लगभग लगभग मौजूद रहती है ठीक है तो ये सारी चीजे उनको maintain करनी पड़ जाती है तो अगर आप लोगों के मन में ऐसा कोई doubt था दोस्तों तो उमिद करते हैं कि अब आप लोग बिल्कुल भी इससे clarify हो चुके होंगे CSP अगर आप लोग लेते हैं तो CSP से आप लोग other bank का balance विड्डरा करने के बिसे में बिल्कुल भी ना सोचें तभी आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा तो चलिए मिलते हैं नेक्स्टे वडियो में एक नई जानकारे के साथ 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 अगर आपको किसी भी टापिक पे दोस्तों doubt है कुछ भी आप जानना चाहते हैं तो नीचे comment box में आप लोग अवस्य टाइब कीजिए